नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का। तो प्रिय विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम जो है राजस्थान कक्षा 10 की जो विज्ञान विषय का पेपर है उसमें जो पेपर में छपने वाले महत्वपूर्ण जो प्रश्न है यानी कि मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन है उनको हम यहाँ पर सोल्व करेंगे। और ये हमारा पार्ट टू है। पार्ट वन हम इससे पहले करवा चुके हैं जिसमें हमने केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन जो लेसन है उनको हमने कवर किया है। इसमें हम बायो के यानी कि जीव विज्ञान के जो है पार्ट हैं उनको कवर करेंगे। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन आपको बताए गए हैं उन क्वेश्चन को आप जरूर याद करना। इसमें से ही मैक्सिमम क्वेश्चन आपके पेपर में जो है आपको देखने को मिलेंगे। तो इसमें देखिए आपका पहला पार्ट है बायो का अध्याय पाँच जैव प्रक्रम, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं, एक तो आपका एमसीक्यू पूछा जाएगा यानी कि जो है आपका अबसदा का क्वेश्चन पूछा जाएगा बहु विकल्प वाला, और एक क्वेश्चन रिक्त स्थान का पूछा जाएगा, और इसमें से एक क्वेश्चन दो नंबर का पूछा जाएगा, और एक क्वेश्चन जो है चार नंबर का इसमें से पूछा जाएगा। यानी कि बहुत ही अच्छा और मोस्ट इंपोर्टेंट जो है ये चैप्टर है। इस तरह से कुल चार प्रश्न इसमें से आठ नंबर के पूछे जाएंगे। तो देखिए सबसे पहला इसमें क्वेश्चन है दो नंबर वाले में कि स्वयं पोषी पोषण और विषम पोषी पोषण में क्या अंतर है, ठीक है ना। तो इसको आप जरूर जो है याद कर लेना, आपकी गाइड में या आपके पास जो भी नोट्स है उनमें इसको देख लेना इस क्वेश्चन को। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपसे एक नंबर में ये पूछा जाएगा कि जो है जाइलम और फ्लोएम जो देखिए ये पादप हार्मोन होते हैं तो ये जो है क्या कार्य करते हैं, ठीक है ना। तो देखिए जाइलम की बात करें तो जाइलम क्या करता है, ये जो है जड़ों द्वारा अवशोषित जल तथा खनिज लवणों को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाता है, ठीक है ना। और फ्लोएम क्या करता है, फ्लोएम जो है यह कार्बनिक भोज्य पदार्थों तथा हार्मोन्स को पौधे के प्रत्येक भाग तक पहुंचाता है। देखिए ये तो जल और खनिज लवण को पहुंचाता है जाइलम तो, और जो फ्लोएम है ये किसको पहुंचाएगा, भोज्य पदार्थों और हार्मोन्स को पौधे के प्रत्येक भाग में पहुंचाता है, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है, केवल इन दोनों के जाइलम और फ्लोएम जो है इनके दोनों के आपको कार्य याद रखने हैं। इसके बाद देखिए एमसीक्यू में आप इनको याद कर लेना कि मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है। वृक्क देखिए जो है उत्सर्जन तंत्र से संबंधित है, तो उत्सर्जन इसमें आंसर आ जाएगा। अगला है पादप में जाइलम उत्तरदायी। देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले पार्ट में भी बताया, पार्ट वन में भी, कि जो आपके एक नंबर वाले क्वेश्चन होते हैं और रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन हैं, उसके बाद जो आपके एमसीक्यू हैं, ये तीनों ही एक टाइप के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है ना। टाइप इनका अलग अलग पूछा जाता है लेकिन वन लीनियर ही ये क्वेश्चन होते हैं। तो जैसे हमने अभी देखा था कि पादप में जाइलम क्या करता है, ये जल का वहन करता है, तो ये आपसे जो है खाली स्थान में भी पूछा जा सकता है, एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है, और एक नंबर वाला जो क्वेश्चन है उसमें भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। और इसके बाद है स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। तो देखिए जो स्वपोषी पोषण होता है उसके लिए कार्बन डाइऑक्साइड और जल, इसके बाद क्लोरोफिल, उसके बाद सूर्य का प्रकाश, ये तीनों चीज़ें जो है जरूरी होती हैं। तो इसमें उपयुक्त सभी आंसर आ जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पाइरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड जल तथा ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है। तो देखिए ये क्रिया होती है माइटोकॉन्ड्रिया में, तो इसका आंसर आ जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। इसके बाद देखिए दो नंबर में या चार नंबर में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वायवीय तथा अवायवीय श्वसन में क्या अंतर है, ठीक है ना। तो देखिए वायवीय श्वसन क्या होता है, यह क्रिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है, जबकि अवायवीय श्वसन क्या होता है, यह क्रिया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है। अंतर के लिए मैंने आपको बता रखा है कि एक तरफ हम वायवीय श्वसन लिख देंगे, दूसरी तरफ अवायवीय श्वसन लिखेंगे, बीच में हम इस तरह से लाइन खींच देंगे, ठीक है ना। जो बात इधर बोली गई है उसकी विपरीत बात इधर लिखी जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि दोनों में समानता तो होगी नहीं, अंतर ही होगा, या हो सकता है कोई एक जैसी बात दोनों में पाई जाए तो वो भी एक साथ ही आपको लिखनी है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को भी आप जो है याद कर लेना। इसके बाद देखिए, इसके बाद है मनुष्य में दोहरा परिसंचरण की व्याख्या कीजिए, यह क्यों आवश्यक है, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को आंसर को भी आप जो है याद कर लेना, ये भी अच्छा क्वेश्चन है और 4 नंबर में क्वेश्चन आपके आ सकता है, ठीक है। इसके बाद देखिए एक एक नंबर में जो है आपसे किन्हीं दो एक केशिक जीवों के नाम पूछे जा सकते हैं, जिसमें हमारा अमीबा और पैरामीशियम जो है आंसर हो जाएगा। बहुकोशिकी भी आप याद कर लेना। इसके बाद आपसे पूछा जा सकता है कि किस यंत्र से रक्तदाब नापा जाता है, तो देखिए ये स्फिग्मोमैनोमीटर से जो है ये मापा जाता है। इसके बाद आहार नाल का कौन सा भाग वायु पथ तथा भोजन पथ दोनों का कार्य करता है, तो इसमें जो है ग्रसनी आ जाएगा। और रंध्रों को खोलने और बंद करने का कार्य किसका है, तो ये होता है द्वार कोशिकाओं का। इसके बाद पेप्सिन क्या है, तो देखिए पेप्सिन जो है पाचक एंजाइम है जो प्रोटीन का पाचन करता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, अमीबा में पोषण विधि का चित्र बनाकर वर्णन कीजिए। ये देखिए 4 नंबर वाले क्वेश्चन में आएगा, जिसमें से वन प्लस थ्री यानी कि एक तो एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक 3 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस तरह से आपका 4 नंबर का क्वेश्चन रहेगा। तो इस क्वेश्चन में जो है ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप जरूर याद करके जाना और साथ ही इसका चित्र भी आपसे जो है पूछा जाएगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, रक्तदाब किसे कहते हैं और सामान्य रक्तदाब का मान बताइए, इसे किस यंत्र द्वारा नापा जाता है, ठीक है ना। तो आपसे देखिए एक तो रक्तदाब की परिभाषा पूछी जा सकती है या सामान्य रक्तदाब का मान आपसे पूछा जा सकता है, जो कितना होता है। देखिए सामान्य रक्तदाब का जो है वो लगभग 120 mm तथा अनुशीतलन दाब लगभग 80 mm होता है, ठीक है ना। और यंत्र की हमने बात कर ली कि इस पर ई गुनोमैनोमीटर से इसको जो है मापा जाता है। इसके बाद देखिए ये भी 4 नंबर का एक क्वेश्चन है, रंध्र किसे कहते हैं, इनके खुलने और बंद होने की क्रिया का वर्णन कीजिए, सचित्र वर्णन कीजिए, ठीक है ना। वन प्लस थ्री यानी कि 4 नंबर वाले क्वेश्चन में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद देखिए कुछ और क्वेश्चन हैं एमसीक्यू के, जो इनको आप याद कर लेना, ठीक है ना, ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। पीडीएफ आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। और कुछ क्वेश्चन हैं जो आपके, जैसे ये है अपोहन या कृत्रिम वृक्क क्या है, इसकी क्रियाविधि समझाइए, इसका उपयोग लिखिए, ठीक है ना। तो ये भी आपको जो है याद करना है, इसको भी आप याद कर लेना, अच्छा क्वेश्चन है, जो 4 नंबर का ये क्वेश्चन है। अगला पार्ट है अध्याय 6 नियंत्रण एवं समन्वय। तो इसमें से देखिए दो तो आपसे एमसीक्यू पूछे जाएंगे और एक नंबर का एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। और इसमें जो है एक क्वेश्चन तीन नंबर का, यहाँ दो नंबर का नहीं तीन नंबर का इसमें से ये पूछा जाएगा, ठीक है। इस तरह से कुल चार प्रश्न छह नंबर के इसमें से पूछे जाएंगे। तो देखिए आपसे यहाँ पर देखिए तंत्रिका तंत्र या न्यूरॉन्स की संरचना आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है ना, ये आपसे पूछी जा सकती है, तो इसको आप जो है जरूर याद करना। और इसके बाद देखिए, इसके बाद तीन नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि मधुमेह के कुछ रोगियों की चिकित्सा इंसुलिन का इंजेक्शन देकर क्यों की जाती है, ठीक है ना, तो इसका आंसर भी आप जो है याद कर लेना। इसके बाद देखिए कुछ एमसीक्यू हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है, तो देखिए पादप हार्मोन जो है साइटोकाइनिन होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, तो उसको जो है सिनेप्स कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, मस्तिष्क उत्तरदायी है, तो देखिए मस्तिष्क जो है सोचने के लिए उत्तरदायी होता है, हृदय स्पंदन के लिए और शरीर का संतुलन बनाने के लिए, तो यानी कि सभी के लिए जो होता है, तो इसका आंसर आ जाएगा उपयुक्त सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एड्रीनलिन हार्मोन आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, ये जो इंसुलिन का क्या कार्य है, ये क्वेश्चन आप जो है इनको याद कर लेना। और भी ये हैं, ये सारे जो एमसीक्यू क्वेश्चन है इनको आप याद कर लेना। यहाँ से आपके एमसीक्यू क्वेश्चन और एक नंबर का जो क्वेश्चन है वो कवर होगा, ठीक है। उत्तर तालिका यहाँ पर दे रखी है, इससे आप मिलान कर लेना आंसरों का। इसके बाद देखिए आपसे ये भी पूछा जा सकता है एक नंबर में कि शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि का नाम लिखिए, तो देखिए ये होती है थायराइड ग्रंथि, ठीक है ना, ये आपसे पूछा जा सकता है। अगला है कि कौन सा ग्राही अंग संतुलन से संबंधित है, तो इसमें देखिए अंतःकर्ण संतुलन से संबंधित है। अगला है क्वेश्चन, मस्तिष्क का मुख्य सोचने वाला भाग कौन सा है, तो ये देखिए कौन सा होता है, अग्र मस्तिष्क जो है सोचने वाला भाग होता है। नेक्स्ट है, मादा में पाए जाने वाले एस्ट्रोजन हार्मोन के कार्य लिखिए, ये क्वेश्चन भी आपसे जो है पूछा जा सकता है। अब ये क्वेश्चन आपसे एक नंबर में भी पूछा जा सकता है कि मादा में पाए जाने वाले एस्ट्रोजन हार्मोन का एक कार्य लिखिए, ठीक है ना, या तीन नंबर में भी पूछा जा सकता है। तो तीन नंबर में पूछेगा तो तीन कार्य आपको इसके लिखने हैं। अगला देखिए आपसे तीन नंबर में जो है प्रमस्तिष्क और अनुमस्तिष्क में अंतर आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको भी जो है आप याद करना। या फिर इसके जैसा ही क्वेश्चन है, द्विखंडन व बहुखंडन किस प्रकार से भिन्न है या दोनों में अंतर लिखिए, ठीक है ना, ये भी तीन नंबर में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद देखिए आपके तीन नंबर में क्वेश्चन है, प्रतिवर्ती क्रिया किसे कहते हैं और प्रतिवर्ती चाप क्या होता है, तो ये भी आप जो है याद कर लेना। इसके बाद देखिए न्यूरॉन के विभिन्न भागों के नाम लिखी है और न्यूरॉन के कार्य लिखी है, तीन नंबर में या एक नंबर में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना। तीन एक नंबर में तो इन दोनों में से कोई एक पूछ लेगा कि न्यूरॉन के एक दो कार्य लिखिए या न्यूरॉन के विभिन्न भागों के नाम लिखिए, ठीक है।
इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि संकटकालीन परिस्थितियों में एड्रीनलिन हार्मोन किस प्रकार कार्य करता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है 3 नंबर में, इसको आप जरूर करें। इसके बाद देखिए अगला अध्याय है अध्याय 7, जीव जनन कैसे करते हैं। तो इसमें से देखिए आपके एक तो एमसीक्यू पूछा जाएगा, एक रिक्त स्थान का क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और 2 नंबर के दो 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 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, यानी कि दो दो नंबर के, ठीक है। इस तरह से जो है कुल 5 प्रश्न इसमें से पूछे जाएंगे और 7 नंबर का ये आपका अध्याय रहेगा। तो मोस्ट इंपोर्टेंट अध्याय ये, इसको क्वेश्चन आपको जरूर याद करने हैं। तो इसमें देखिए एमसीक्यू में आपसे पूछा जा सकता है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, तो ये देखिए किसमें होता है, यीस्ट में होता है, तो ये आप याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा मानव में मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। तो देखिए मादा माना ज, मादा जनन तंत्र में जो है अंडाशय होता है, गर्भाशय होता है और डिंबवाहिनी होती है। इसमें जो है शुक्रवाहिका नहीं होती है, तो इसमें आंसर आ जाएगा शुक्रवाहिका आंसर आ जाएगा। पराग कोश में होते हैं, तो देखिए पराग कोश में जो है पराग कण पाए जाते हैं, तो पराग कण इसका जो है आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है स्त्री के स्त्री केसर के मध्य भाग को क्या कहते हैं और माँ के शरीर में गर्भ को विकसित होने में कितने दिनों का जो है समय लगता है, ठीक है ना। इन क्वेश्चन को आप कर लेना। इसके बाद ये एक एक नंबर की क्वेश्चन है, इनको भी आप पढ़ लेना, ठीक है। इसके बाद इसके बाद देखेंगे हम, देखिए यहाँ से हैं गर्भ निरोध की शल्य क्रिया विधि को समझाइए, यानी कि जो शल्य क्रिया विधि है वो क्या है, इसे जो है बधियाकरण भी कहा जाता है, इसको आपको याद करना है। अगला क्वेश्चन है प्लेसेंटा किसे कहते हैं, इसका कार्य बताइए, ठीक है। 2 नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। प्लेसेंटा, देखिए प्लेसेंटा क्या होता है कि स्तनधारियों में पाए जाने वाले अस्थायी संवहनी अंग को संदर्भित करता है जो गर्भावस्था के दौरान भ्रूण को माता के गर्भाशय से जोड़ता है, ठीक है। तो ये प्लेसेंटा आपको जो है याद करना है और इसके जो है कार्य आपको याद करने हैं। अगला क्वेश्चन है 2 नंबर में खंडन एवं पुनरुद्भवन में कोई 4 अंतर लिखिए। तो ये 2 नंबर में आएगा तो कम से कम हमको 2 अंतर आपको लिखने हैं, ठीक है ना। इस साइड है खंडन और इधर पुनरुद्भवन, इन दोनों में क्या अंतर है, कम से कम 2 अंतर आपसे पूछे जा सकते हैं 2 नंबर में। इसके बाद जो है लैंगिक और अलैंगिक जनन में भी आपसे जो है अंतर पूछा जा सकता है 2 नंबर में, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है स्वपरागण किसे कहते हैं, इसके क्या लाभ हैं और स्वपरागण तथा परपरागण में अंतर लिखिए। तो देखिए एक दो नंबर का क्वेश्चन ये आपसे पूछा जा सकता है कि स्वपरागण किसे कहते हैं, इसके क्या लाभ है, ये अलग से क्वेश्चन है, ठीक है। तो 2 नंबर में ये पूछा जा सकता है या 2 नंबर में आपसे स्वपरागण और परपरागण में अंतर आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है ना। अंतर वाले क्वेश्चन आपकी साइंस में बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो इनको आप जरूर याद करना। इसके बाद देखिए कुछ क्वेश्चन है एक एक नंबर के। पुष्प के नर एवं मादा जननांग के नाम लिखिए। देखिए पुष्प का पूछा गया है तो पुष्प में जो नर जननांग होता है वो तो होता है पुंकेसर और मादा जननांग होता है वो होता है स्त्री केसर, ठीक है।
अगला है स्त्री केसर के विभिन्न भाग, तो इसमें देखिए अंडा अंडाशय होता है, वर्तिका होती है और वर्तिकाग्र होता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के कार्य ये क्या करता है, शुक्राणु उत्पादन का नियंत्रण करता है और नर में यौवनावस्था लक्षणों का जो है नियंत्रण करता है। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि अर्धसूत्री विभाजन किसे कहते हैं, इसका एक महत्व लिखिए, ठीक है। तो अर्धसूत्री विभाजन क्या होता है, देखिए जीवों की जनन कोशिकाओं में होने वाला विभाजन जिससे गुणसूत्रों की संख्या आदि हो जाती है, अर्धसूत्री विभाजन कहलाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ऋतुस्राव या रजोधर्म किसे कहते हैं, क्या होता है जब अंड का निषेचन नहीं होता। अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी आप जरूर याद करें। और एक अगला क्वेश्चन है यौन संचारित रोग किसे कहते हैं, नाम लिखिए, यानी कि उदाहरण दीजिए। एक नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसमें क्या होता है कि देखिए लैंगिक संपर्क से होने वाले रोगों को यौन संचारित रोग कहते हैं, जैसे गोनेरिया, सिफिलिस, एड्स, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है यदि पुरुष की शुक्रवाहिकाओं को अवरुद्ध कर दिया जाए तो क्या होगा। तो देखिए तब क्या होगा, शुक्राणुओं का स्थानांतरण रुक जाएगा जिससे निषेचन क्रिया संपन्न नहीं होगी। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि गर्भ निरोधक युक्तियां कौन कौन सी हैं, कोई दो के बारे में बताइए, ठीक है ना। कोई दो के बारे में आपसे पूछ सकता है, जिसमें जिसमें वेक्सेटोमी है, ट्यूबेक्टोमी है और कॉपर टी है, ठीक है। वो और भी जो है निरोध है और जैसे गर्भ निरोधक जो गोलियां हैं वो आती हैं, वो किसी दो के बारे में आप इसमें लिख सकते हो। इसके बाद अपना अगला अध्याय आता है अध्याय आठ आनुवांशिकता। इसमें देखिए ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, इसमें एक क्वेश्चन तो आपका एमसीक्यू पूछा जाएगा और एक क्वेश्चन तीन नंबर का पूछा जाएगा। इस तरह से दो प्रश्न चार नंबर के इसमें से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो एमसीक्यू में ये चार पांच क्वेश्चन है, इनको आप याद कर लेना, ठीक है। यहाँ से आपका क्वेश्चन जो है मिल जाएगा एमसीक्यू में। और भी क्वेश्चन है एमसीक्यू के, एमसीक्यू को और भी क्वेश्चन है यहाँ पर, इनको कर लेना आप, ठीक है ना। यहाँ से आपका क्वेश्चन जो है जरूर मिलेगा और उत्तर तालिका यहाँ से आप मिल लेना या आपकी गाइड में ये जो है क्वेश्चन मिल जाएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ से तीन नंबर में क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जा सकता है कि मानव में लिंग निर्धारण को समझाओ और इसका आरेख चित्र भी बनाओ, ठीक है ना। तो देखिए आरेख चित्र में जरूरी नहीं है कि इस तरह का चित्र आप बनाएं, केवल आप एक्स वाई और एक्स एक्स इस तरह से भी लिख दोगे तब भी आपको जो है पूरे नंबर दिए जाएंगे। बस आपको लिंग निर्धारण आपको समझाना है ये लिखित में, ठीक है ना। तो तीन नंबर में ये क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर याद करना। और इसके बाद देखिए तीन नंबर में आपसे समयुग्मजी और विषम युग्मजी में अंतर भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप जो है याद कर लेना। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें देखिए मटर के लंबे एवं बौने लक्षणों वाले पौधों में संकरण कराने पर एफ टू पीढ़ी में प्राप्त संतति का लक्षण प्रारूप अनुपात रेखीय द्वारा स्पष्ट कीजिए। या फिर यही क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा सकता है कि क्या होता है जब मटर के शुद्ध लंबे टीटी व शुद्ध बौने स्मॉल टी टी पौधे के बीच संकरण कराया जाता है। एफ वन पी डी तथा एफ टू पी डी का अनुपात बताइए। या ये क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि प्रभाविता के नियम को आरेख द्वारा समझाइए अथवा एकल संकर संकरण प्रयोग को आरेख द्वारा समझाइए। तो ये अच्छा क्वेश्चन है और 3 नंबर में ये क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो आपको ये करना है और इसके जो लास्ट में अनुपात निकलेंगे F one P D F two P D के, ये आपको जो है जरूर लिखने हैं, ठीक है। ये लास्ट वाला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और 3 नंबर का ये क्वेश्चन बनता है। तो इस तरह से प्रिय विद्यार्थियों ये हमारे बायोलॉजी के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। यानी कि इन क्वेश्चन के आने के बहुत ज़्यादा चांस है। इसके अलावा भी आप और याद कर सकते हैं, लेकिन इनको आपको जरूर याद करना है। यहाँ से आपके मैक्सिमम क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। और प्रिय विद्यार्थियों इसके बाद अगर आपको कोई डाउट रहता है बायो, बायो के पाठों से संबंधित तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई आपको जो है जरूर करेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।